हेलो दोस्तों, रोज़ की तरह Anand Lekhni Vlogs में सबका हार्दिक स्वागत है। सबके मंगल भविष्य की कामना के साथ बड़ों को मेरा नमस्कार, छोटों को मेरा आशीर्वाद। दोस्तों, आज का पंचांग दिन बुधवार, माघ माह के शुक्ल पक्ष की द्वादशी तिथि और त्रयोदशी तिथि भी आज ही शुरू हो जाएगी। दोस्तों, इस दिन की शुरुआत जो है बारह ग्यारह बज के सत्ताईस मिनट से त्रयोदशी शुरू हो जाएगी और अगले दिन यानी 22 फरवरी 2024 को एक बजकर इक्कीस मिनट तक समाप्त होगी। इस दिन दोस्तों प्रदोष व्रत का संयोग बन रहा है और इस दिन भगवान प्रदोष व्रत के अंतर्गत भगवान शिव की आराधना, पूजा और अनेक प्रकार के शिव पूजन करने से, शिव पार्वती का ध्यान करने से जीवन में प्रसन्नताएं और खुशियाँ प्राप्त होती हैं। इस शुभ दिन में भगवान शिव की, शिव को समर्पण करने के भाव और साथ साथ शिव पार्वती की पूजा का विधान शुभकारी माना गया है। दोस्तों, भौम प्रदोष व्रत पर देवताओं की पूजा करने से सौभाग्य, समृद्धि और खुशहाली आती है। इस दिन शिव के नटराज अवतार की पूजा भी की जाती है। भगवान शिव प्रसन्न अगर हो जाते हैं, भगवान शिव की अगर हम सच्चे मन से आराधना करते हैं, अगर भगवान शिव जो है दोस्तों सुर और असुर दोनों को, दोनों में समान प्रकार के भाव व्यक्त करते थे। जो उनकी उपासना करता था, विधि विधान से पूजा करता था, तो भगवान शिव ने सभी को वरदान प्राप्त की। जिसने उसका सकारात्मक उपयोग किया उसका जीवन खुशियों से और आनंदमय हुआ, और जिन्होंने उसका नकारात्मक उपयोग किया तो वह राक्षसों, राक्षसी माया में उनका जीवन अवतरित हुआ। दोस्तों, इस प्रकार सृष्टि के निर्माण के साथ शिव जी का अपना अलग ही स्वरूप है और यह प्रदोष व्रत दोस्तों भगवान शिव को प्रसन्न करने का और समृद्धि लक्ष्मी प्राप्ति का स्वर्णिम अवसर के रूप में इस व्रत का संयोग रहता है और शिव भगवान अगर प्रसन्न होते हैं तो अनेक प्रकार की सिद्धियाँ हमारे जीवन में प्राप्त होती हैं। जिस प्रकार राक्षसों को भी दोस्तों सिद्धि की प्राप्ति थी, उसी सिद्धि की प्राप्ति के शिव की आराधना से उन्होंने सिद्धि प्राप्त कर दी, जिससे उनका वध करना उनको उनको किसी प्रकार की हानि कोई नहीं पहुंचा सकता था। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान रामचंद्र ने अनेक प्रकार के रावण के साथ युद्ध किया और काफ़ी जब विभीषण ने उन उस रावण के वास्तविक जीवन के बारे में उनके नाभि में अमृत है करके बताया और ये हमेशा जब तक इसके नाभि में घात नहीं लगेगा, बाण नहीं लगेगा, तब तक ये इसकी मृत्यु नहीं हो सकती है। तो मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान रामचंद्र जी उसको अग्नि बाण मार करके जो है रावण का वध करके इस संसार में शांति, बुराई पर अच्छाई और असत्य पर सत्य का प्रमाण आच्छादित किया। दोस्तों, इस प्रकार शिव आज दोस्तों अभिजीत मुहूर्त बुधवार को गणेश जी का स्मरण भी किया जाता है। अभिजीत मुहूर्त आज नहीं है दोस्तों। पुनर्वसु नक्षत्र है और आयुष्मान योग है। आयुष्मान योग का संयोग बन रहा बन रहा है। और राहु काल दोस्तों तीन बज के बाईस मिनट से चार बज के छियालीस मिनट तक हम किसी प्रकार के शुभ कार्य को नहीं कर सकते हैं। और सूर्योदय छः बज के पचपन मिनट से छः बज के पंद्रह मिनट तक, सूर्योदय छः बज के पचपन मिनट पर सूर्य उदय हो जाएंगे और छः बज के पंद्रह मिनट पर सूर्य जो है अस्त हो जाएंगे। इस प्रकार आज का पंचांग का सूक्ष्म और प्रदोष व्रत का संयोग आज रहेगा दोस्तों। हिंदू धर्म के अनुसार दोस्तों बुधवार का दिन विशेष तौर से बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। बुध जो है भाग्य के निर्माता होते हैं और प्रथम पूज्य भगवान गणेश जी का पूजन भी इस दिन करने का विधान है। और यह बुधवार दोस्तों बुध ग्रह को समर्पित होता है। शुभ मांगलिक कार्य और को और कार्यों को बनाने के लिए बुधवार बहुत ही खास दिन माना जाता है, क्योंकि इस दिन कार्यों में भगवान गणेश जी का आशीर्वाद रहता है। गणेश जी प्रथम पूज्य भगवान के रूप में अवतरित हुए हैं। शास्त्रों में बुधवार को गणेश जी का पूजा की जाती है, गणेश जी की पूजा की जाती है। और ज्योतिष शास्त्र के अनुसार दोस्तों, गणेश जी के पूजन से हमें व्यापार में, भाग्य के उदय में, भाग्योदय में बुधवार बुधवार का दिन बहुत ही अच्छा माना जाता है। जिसकी, जिस जातक की कुंडली में अगर बुध कमज़ोर होते हैं तो उनको बुधवार के दिन व्रत उपवास करना चाहिए, गणेश जी का स्मरण करना चाहिए, गणेश जी को मोदक का भोग लगाना चाहिए और दुर्वा अर्पित करके गणेश जी का पूजन करना चाहिए। व्यापार में सफलता मिलती है और बुध जिनका मजबूत होता है वह भाग्य के निर्माता होते हैं। और इस दिन दोस्तों किसी प्रकार के भी काले वस्त्र हमको नहीं पहनने चाहिए और अनेक प्रकार के जो हम रुपयों का, पैसों का आदान प्रदान लेन देन करते हैं, उससे भी दूर रहना चाहिए। और पश्चिम दिशा की यात्रा मना होती है, नहीं करनी चाहिए। सभी प्रकार के याचना से गणेश जी को मोदक का भोग लगाना चाहिए। ज्योतिष के अनुसार दोस्तों भगवान गणेश ग्रहों के राजकुमार और बुध ग्रह को समर्पित देव हैं। और इसमें बुधवार को दोस्तों, बुधवार का सबसे बड़ा सूचक होता है। इस दिन पढ़ाई लिखाई, स्टेशनरी का सामान, व्यापार, स्टेशनरी का व्यापार, खाने पीने और उत्तर दिशा की यात्रा से बचना चाहिए। और बुध ग्रह को और मजबूत बनाने के लिए दोस्तों ओम बुम बुधाय नमः, ओम बुम बुधाय नमः अथवा ओम ऐं हिंग ऐं श्रीं श्रीं बुधाय नमः का जाप 108 बार करना चाहिए। इस प्रकार गणेश जी का पूजन करने से हमारे जीवन में अनेक प्रकार के सार्थक भावों का मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान रामचंद्र जी का प्रसंग चल रहा है, अयोध्याकांड का प्रसंग। और भरत जी, लक्ष्मण जी, शत्रुघ्न जी, राम और सीता मैया सभी लोग रामचंद्र से विदा, उनसे विदा पा करके जनक जी हैं, भरत शत्रुघ्न हैं, माताएँ हैं, प्रजा है, अयोध्या की प्रजा है और जनक नगरी की प्रजा है। सभी लोग विधि विधान के साथ एक दूसरे के मर्यादित और मर्यादित तरीके से आपस में भेंट करके, मिल करके, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी से मिल करके अपनी नगरी को प्रवेश करते हैं, जाते हैं। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी प्रेम के बस होकर भरत जी के ऊपर इतना प्रेम, उन्होंने कहा कि भरत जो है मन, वचन और कर्म की प्रीति तथा विश्वास के उदाहरण हैं और उनके श्रीमुख से, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी के श्रीमुख से भरत जी का चरित्र चित्रण करते हुए अनेक प्रकार के जो प्रजा है, देवलोक से देवता हैं और पृथ्वी में जो है सभी लोग सुख का अनुभव कर रहे हैं और पशु पक्षी चित्रकूट में रहने वाले जितने भी जड़ और चेतन हैं, सब मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी की और भरत जी का गुणगान सुन करके उनके श्रीमुख से अपार हर्ष का अनुभव कर रहे हैं। दोस्तों, रघुकुल की रीति को मर्यादित तरीके से सजो कर रखने के लिए देवताओं ने उनके भावों को सुनकर और मर्यादा को देखते हुए, पारिवारिक संगठन को देखते हुए, संस्कारों की मर्यादा को देखते हुए अनेक प्रकार के से पुष्प वर्षा वर्षा की और श्री राम जी ने सभी जो प्रजा के लोग थे, जो वन को गमन करते थे, उनको आशीर्वाद, उनसे आशीर्वाद प्राप्त कर उनका सम्मान आदर के साथ उनको विदा किया और प्रसन्न होकर सभी लोग जो है मन में जरा सा भी किसी प्रकार का कोई क्लेश नहीं था, वो अपने अपने गंतव्य स्थान को चले गए। दोस्तों, इस प्रकार छोटे भाई लक्ष्मण जी और सीता समेत प्रभु रामचंद्र ने अपनी पर्णकुटी में जो अवध अयोध्या के समान जहाँ का वातावरण दिख रहा था, वह इसमें इस प्रकार से सुशोभित हुए मानो ऐसे समय में वैराग्य भक्ति और ज्ञान जब सब प्रजा जो है अपने रामचंद्र जी से मिलने के बाद विरह की व्यथा, वहाँ पर विरह का वर्णन तुलसीदास जी ने किया है। तो ऐसा लग रहा था वह अपनी पर्णकुटी में इस प्रकार से बैठे हुए थे, मानो वैरागी है, भक्ति है, प्रेम है, ज्ञान है, शरीर धारण करके शोभित हो रहा है। इस प्रकार का स्वरूप उनका दिखाई दे रहा था। कल के प्रसंग में दोस्तों हमने ये प्रसंग के बारे में चर्चा की। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान रामचंद्र जी ने वन में अपनी पर्णकुटी में भी मैं ही अवध का जैसा एहसास किया। तब दोस्तों इसी अनुक्रम में भरत जी का चरित्र चित्रण इसलिए प्रेम और भक्ति का जब स्वरूप आता है, प्रेम भक्ति की जब जब वेदना हमारे सामने आती है, जब भरत और रामचंद्र के बीच में प्रेम और भक्ति आई, प्रेम और श्रद्धा का दोस्तों सात्विक योग भक्ति है। हम अगर भरत जी के चरित्र से अगर और राम जी के चरित्र का वास्तविक चित्रण करते हैं, जिस प्रकार तुलसीदास जी ने व्याख्या की है, तो इस मंगल विधान के दो भाव करुणा और प्रेम है। करुणा ही, करुणा की जो गति की रक्षा की ओर रहती है, करुणा जो है वह गति और रक्षा की ओर रहती है। प्रेम की रंजन की ओर, किसी को अपना मान लेना करुणा है। अगर हम किसी को जिस प्रकार मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी ने वन में किसी को अपना जो भी उनको मिलता था, दीन दुखी थे, परेशान थे, अनेक प्रकार से उन्होंने अनेक आत्माओं का तारण किया, उनको इस भवसागर के बंधनों से दूर किया। तो राम के चरित्र में करुणा रूपी जीवन मूल्य की सार्थक प्रतीति है। दोस्तों, ऋषि मुनियों ने के अस्थि ढेर देखकर राम करुणामयी होकर रक्षा का वचन देते हैं और प्रेम के बिना भक्ति दृढ़ नहीं होती है। जब तक हमारा, हमारे अंतःकरण में प्रेम नहीं होगा, अगर भरत जी के अंतःकरण में प्रेम नहीं होता तो वह रामचंद्र की भक्ति में साकार नहीं होते। राम की प्रीति कलुष नाश करने वाली, अनेक प्रकार के कलुषों का नाश करने वाले हैं। निर्मल मोहक आँख की प्रीति देख पाती है। सत्य से उत्पन्न आनंद प्रसन्नता है। राम तत्व के पर्याय है। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी तत्व के पर्याय है। जब हम भरत जी और उनके चरित्र का इस प्रकार से वन में वर्णन करते हैं, जैसे भरत जी अयोध्या से रामचंद्र के सानिध्य में पहुँचे, उन्होंने उनके चरित्र का वृत्तांत देखा, जहाँ जहाँ उन्होंने अपना निवास स्थान बनाया था वहाँ पर उन्होंने परिक्रमा करके एक प्रेम भक्ति का स्वरूप जगाया। दोस्तों, सत्य वह है जिसमें हमें विश्वास हो, और विश्वास उसी व्यवस्था में होता है जहाँ अनुभव का अनुभव का विरोध न हो, हमारे अनुभव जो है उसका विरोध न हो। असत्य जो है दोस्तों अविश्वसनीय होता है, उस उसमें कोई विश्वास नहीं करता, क्योंकि अनुभूति के प्रति जो अनुभूति के प्रति प्रतिकूल होता है। सत्य से नारायण बनने की की कला हमारे अंतःकरण में, जिस प्रकार भरत जी को सत्य की से नारायण बनने की कला उनके अंतःकरण में आई और सत्य की विजय मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी ने हमेशा सत्य की विजय के प्रतीक बने। सत्य की विजय हमेशा होती है अपनी प्रवृत्तियों के प्रभाव से और निष्कलुष रहकर, किसी प्रकार के प्रकार के किसी के प्रवृत्ति किसी प्रकार के कलुषित भावनाओं से विरक्त होकर परम पूज्य ब्रह्म के हमको दर्शन होते हैं दोस्तों। इसी इसी प्रकार तुलसीदास जी ने इस प्रकार का चित्रण किया है मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी के चरित्र से। इसी परम पुरुष का जयघोष ही राम कथा है। जो हम राम कथा का अनुसरण करते हैं, जो अनुसरण कर रहे हैं, वही परम पुरुष का, यानी इसी परम पुरुष का जो जयघोष है वह राम कथा है। यानी राम में मंगल निवास करता है। मंगल भवन अमंगलहारी, उमा सही दीन जगत पुरारी, दीन दयाल विश्वमारी, हरहु नाश मंगल भारी। तो राम में मंगल निवास करता है। राम कथा मानवता की परिक्रमा है और यह कर्म, त्याग, और भक्ति की त्रिवेणी के समान है। जिस प्रकार त्रिवेणी में तीन नदियों का के मिलने से संगम बनता है, उसी प्रकार मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी में कर्म, त्याग और भक्ति से हमें रामचंद्र का आशीर्वाद प्राप्त होता है। जिस प्रकार भक्ति में भरत जी अपने कर्म में, त्याग में और भक्ति में मिल करके उन्होंने त्रिवेणी का त्रिवेणी का जैसा अपना चरित्र बनाया। इसीलिए राम में प्रीति के कारण ही नंदीग्राम में भरत के निश्चल हृदय ने हनुमान को मूर्छा का उन्मूलन किया। यानी जो मूर्छा उनको आई उसका उन्होंने निदान किया। राम से प्रभावित होकर राम मनोहर लोहिया ने सांस्कृतिक तीर्थ चित्रकूट में प्रथम रामायण मेला आयोजित किया था। राम को जन जन में बसाने के लिए तुलसीदास जी ने अयोध्या और काशी में रामलीला का मंचन कराया था। इसीलिए दोस्तों, आज जो है हमारे देश के प्रधानमंत्री ने और हमारे मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश के, जिन्होंने अयोध्या के में रामचंद्र की प्राण प्रतिष्ठा का जो भव्य आयोजन किया, पाँच सौ सालों की जो हमारी इच्छा थी, भाव थे, उसको साकार रूप में अवतरित होने के विचार उसको साकार रूप में प्रस्तुत किया और धर्म की मर्यादा और धर्म की धुरी को हमेशा के लिए जीवित रखने का प्रयास किया। दोस्तों, राम को जन जन में बना, बसाने के लिए तुलसीदास जी ने अयोध्या और काशी में रामलीला का भी मंचन किया था। इसी परंपरा को जोड़ने के लिए काव्यमय रामचरितमानस को की रचना की थी, की है, जिसका हम सदियों से जो है अनुसरण कर रहे हैं। अहिल्या है, सबरी है, अनुसुईया है, सुतीक्ष्ण है और निषाद राज का प्रेम प्रेरणा, जो प्रेम मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी का उनके ऊपर था, वह प्रेरणा हमको प्राप्त होती है। प्रेम देना जानता है और घृणा मात्र लेना जानती है। प्रेम हमको देना, प्रेम से हमारे देने के भाव प्रस्फुटित होते हैं और घृणा मात्र लेना जानते हैं। राम का, राम मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान रामचंद्र का संपूर्ण आचरण ब्रह्म की नरलीला है। मानव रूप में अवतरित होकर के उन्होंने ब्रह्म के स्वरूप की जो नर लीला का जो रचना इस सृष्टि में की, वह रामचरितमानस के सातों अध्यायों से हमको प्राप्त होती है। राम का संपूर्ण आचरण ब्रह्म की नरलीला इसलिए कहा जाता है। राम दोस्तों परोपकार को सर्वोपरि धर्म, परपीड़ा सबसे बड़ा अधर्म मानते हैं। दूसरे को दर्द पहुंचाना, दूसरे को नुकसान पहुंचाना, दूसरे को हानि पहुंचाना, वह इसको बहुत बड़ा धर्म मान, बहुत ही अधर्म मानते हैं। रामचंद्र जी का अर्थ प्राप्ति नहीं, रामचंद्र जी का उद्देश्य अर्थ प्राप्ति नहीं था। इसी प्रकार भरत जी का भी अर्थ प्राप्ति का कोई उद्देश्य नहीं था। अगर ऐसा होता तो अयोध्या का शासन उनको मिल गया था, वो अयोध्या में राज करते और रामचंद्र के पास नहीं आते। तो राम परोपकार को सर्वोपरि धर्म और परपीड़ा को जिस प्रकार सबसे बड़ा अधर्म मानते हैं, वही चरित्र भरत जी के स्वरूप में भी था। रामचंद्र जी का अर्थ प्राप्ति का ध्येय नहीं था, त्याग का ध्येय था। यही त्याग भरत जी ने भी अपने जीवन में किया। प्रेम का जन्म त्याग से होता है, इसीलिए भरत जी के अंतःकरण में प्रेम भाव जागृत हुई, भक्ति का वास्तविक स्वरूप वही अंतर्यामी मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी को उनकी प्रेम और जैसे हनुमान जी का जो प्रेम था वह मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी को तुलसीदास ने जिस प्रकार का चरित्र चित्रण किया है, अनेक रामलीलाओं में हम उनका वर्णन सुनते हैं दोस्तों। और स्वार्थ उनके जीवन में कभी भी अवतरित नहीं हुआ। तो राम से भरत का मिलन, तो आज के प्रसंग जो हम लगातार अयोध्या कांड में इस प्रकार का प्रसंग का वर्णन कर रहे हैं, तो रामचंद्र से भरत का मिलन प्रेम और श्रृंगार रस के मिलन जैसा है। जिस प्रकार प्रेम और श्रृंगार रस एक दूसरे में मिलकर के भक्ति का संचार करते हैं और अभाव को भाव से भरते हैं। अनेक प्रकार के अभाव हमारे जीवन में होते हैं, उसमें भावों का संचरण करते हैं। जिस प्रकार मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी चौदह साल के वनवास के दौरान अनेक प्रकार के अभाव उनके पास आए। वन में कंदमूल फल खा करके और इस प्रकार का वृत्तांत तो उन्होंने तुलसीदास जी ने वर्णन किया है।
वन के वातावरण का, लेकिन उन्होंने कभी भी उसको अभाव के रूप में अपने अंतःकरण में नहीं किया। तो अभाव को भाव में, भावों से भरते थे। इसी प्रकार भरत जी भी इसी प्रकार रामचंद्र जी के आदर्शों के की पाल पा, की का के पालनहार थे और राम राम जीवन को विश्वास से जोड़ते हैं। राम नाम ही एक ऐसा है जो हमारे जीवन को अपार विश्वासों से जोड़ता है। हमारी आत्मा में सुख का अनुभव होता है। राम अपने धर्म रथ के साथ चलते हैं, धर्म की रक्षा करने के लिए। हमेशा मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम धर्म के स्वरूप को जीवित रखने के लिए इस संसार में मानवीय रूप में अवतरित होकर के अनेक प्रकार के भावों का सृजन किया। इसी प्रकार भरत जी ने उनके चरित्र का अनुगमन किया। अब दोस्तों, आज के प्रसंग में छोटे भाई लक्ष्मण जी और सीता जी सहित प्रभु श्री राम जी ने पर्णकुटी में जब मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी सबको विदा करने के लिए सुशोभित हुए तो ऐसा लग रहा था, इसीलिए मैंने राम और भरत जी के चरित्र चित्रण का अपने भावों से जो तुलसीदास जी के अनुसार जिस प्रकार का चित्रण किया गया है, वैराग्य, भक्ति और ज्ञान धारण करके उनका जीवन इस प्रकार से सभी प्रकार की जब वह पूरी प्रजा से मिले, उनको उनको उन्होंने विदाई दी तो मुनि महिषुर गुरु भरत भुवालु। तब मुनि हैं, ब्राह्मण हैं, महिषुर ब्राह्मण, गुरु महिषुर गुरु भरत भुवालु, गुरु ब्राह्मण गुरु वशिष्ठ जी, भरत जी और राजा जनक जी। राम विरह सब साज विहार, सारा समाज श्री रामचंद्र जी के विरह में विवल है। बहुत ही पागल हो गया है, व्यथित हो गए हैं, सब लोग परेशान हैं। विरह की व्यथा का तुलसीदास जी ने बहुत ही मार्मिक चित्रण किया है। प्रभु गुण ग्राम गणत मन माही, प्रभु के गुण समूह का मन में स्मरण करते हुए सब चुपचाप चले मगमा, सब लोग मार्ग में चुपचाप चले जाते, शांति के भाव बना करके मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी का आशीर्वाद प्राप्त करके अपने अंतःकरण में शांति को स्थापित करते हुए आगे गमन कर रहे हैं। जमुना उतर पार सब भय, पहले दिन वे लोग जमुना नदी के पार उतर पार उतरे, सो बासुर बिन भोजन गए, वह दिन बिना भोजन के ही बीत गया। तो दोस्तों, जो मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी ने हमेशा त्याग को जो प्रजा आई थी, भरत जी का जो चरित्र था, उसमें त्याग कितना था, उसका वर्णन किया गया है। उतर देव सही दूसरा बासु। और दूसरा दिन उन्होंने गंगा जी में उतरकर राम सखा सब की बासु। गंगा पार और संग संगबीरपुर में जिस प्रकार वह आए थे, उसी प्रकार वह संगबीरपुर में हुआ था। दूसरा दिन उन्होंने वहाँ पर उतर पर गंगा जी में के दर्शन किए। राम सखा सब की सुबासु और वहाँ राम सखा निषाद राज जी ने सबको, सबके लिए सुंदर व्यवस्था की थी, कैसे उनको पार किया जाए। इसीलिए निषाद राज उनके सखा के रूप में अवतरित हुए। सही उतरी गोमती नहाई। फिर सही उतर कर गोमती में उन्होंने स्नान किया। चौथे दिवस अवधपुर आए और चौथे दिन अयोध्या जा पहुँचे। यानी चौथे दिन वह जो है अयोध्या में प्रवेश उन्होंने कर लिया। जनक रही पूर्वासर चारी और जनक जी चार दिन अयोध्या में सभी लोगों के साथ उन वह मिले, सभी के साथ वह रहे। उन्होंने वहाँ का जो मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी की इच्छा थी कि जनक जी के सानिध्य में भरत जी अपना राज सिंहासन संभालेंगे, प्रजा की रक्षा करेंगे और प्रतीक चिन्ह जो है खड़ाऊं भरत जी अपने साथ लाए थे, वही शासन के मेन अधिकार मुख्य अधिकारी होंगे। इस प्रकार की भावना भरत भक्ति में लीन थे। जनक रही पूर्व बासर चारी चार दिन जो है भरत जी जनक जी ने वहाँ रहने का निश्चय किया। राजकाज सब राज सवारी और सभी राजकाज एवं सब साज सामान को संभाल कर जिस प्रकार मर्यादा पुरुषोराम पुरुषोत्तम भगवान रामचंद्र की के भाव थे कि जनक जी का, जनक जी हमारे माता पिता के समान माता पिता के समान हैं और उनका हाथ अगर हमारे गुरु, कुल गुरु वशिष्ठ जी और उनका हाथ हमारे ऊपर है तो भरत जी से कहा था तो आपको किसी प्रकार के संकोच करने की आवश्यकता नहीं है। सही उतरी गोमती नहाई, चौथे दिन अवधपुर आई, जनक रही पूर्वासर सारी, राजकाज सब राज उन्हें पूरा राजकाज की व्यवस्था की। सौंप सचिव गुरु भरत ही राजू। तथा अब भरत जी जो है पूर्ण रूप से निसंकोच हो गए और तथा मंत्री गुरु और भरत जी को राज्य सौंप कर तेरहुती चले साज सब राज, और सारा साज सम्मान ठीक करके तिरहुत हो चले, यानी तिरहुत हो चले चले गए। और नगर नारी नर गुरु सिख मानी, नगर के स्त्री पुरुष गुरु जी की शिक्षा मानकर, वशिष्ठ जी की शिक्षा मानकर, उनका आशीर्वाद प्राप्त करके बसी सुखीन राम राजधानी, रामचंद्र की राजधानी अयोध्या में सुखपूर्वक सभी लोग निवास करने लगे। इस प्रकार मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी का आशीर्वाद हुआ। जनक जी ने पूरा अपना साग सज्जा के साथ भरत जी को राज सौंपा। सौंप सचिव गुरु भरत ही राज, यानी मंत्री सहित भरत जी को राज्य सौंपा। ये दोस्तों हमारे जीवन में जब वास्तविक स्वरूप आता है और हमको जो कर्तव्य निर्वहन परमात्मा द्वारा कर्तव्यों का निर्वहन करने के लिए हमारे जीवन को बनाया गया है, उसी अनुसार जनक जी ने अपना कार्य किया। राम दरस लगी लोग सब, सब लोग श्री राम जी के दर्शन के लिए सब करत नेम उपवास, सब लोग श्री रामचंद्र के दर्शन करने के लिए नियम और उपवास करने लगे। और और नगर यानी नगर नारी नर गुरु सुखमान, और सब लोग नगर के जो स्त्री थे, पुरुष थे, नगरवासी थे, गुरु जी की शिक्षा मानकर, वशिष्ठ जी की शिक्षा को ग्रहण कर श्री रामचंद्र की राजधानी अयोध्या में सुखपूर्वक निवास करने लगे। सभी को मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी का आशीर्वाद प्राप्त हो गया। प्रभु की कृपा आच्छादित हो गई। अयोध्या में शांति का आभास होने लगा। किसी प्रकार का परिताप नहीं था, कोई शोक नहीं था, कोई संकोच नहीं था, कोई दुखी नहीं था, कोई दर्दी नहीं था। सब लोग सुख का अनुभव करने लगे। राम दरस लगी लोग सब। तब मर्यादा पुरुषोत्तम रामचंद्र जी के दर्शन के लिए करत प्रेम उपवास, नियम और उपवास करने लगे। तजी तजी भूषण भोग सुख, और वे भूषण और भोग सुखों को छोड़ छाड़ कर सुख जियत अवधि की आस। अवधि की यानी सब कुछ त्याग करके माया, मोह, सांसारिक व्यधानों को त्यागते हुए आशा रूपी जीवन यापन करने लगी और मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी का ध्यान लगा करके उनके आने की प्रतीक्षा में संलग्न हो गए। अपने अपने कार्यों में सब लोग मन, वचन और कर्म से संलग्नित हो गए। इस प्रकार का वृत्तांत तुलसीदास जी ने वर्णन किया है दोस्तों। सचिव सुसेवक भरत प्रबोधि, निज निज काज पाए शिख बोधि, पुण्य शिख दीन बोल लघु भाई, सौंपी सकल मातु सेवकाई। अर्थात अर्थात भरत जी ने मंत्रियों और विश्वासी सेवकों को समझा बुझाकर उनको प्रवीण किया। वे सब सीख पाकर, भरत जी की सीख पाकर अपने अपने काम में लग गए। प्रजा को चलाना, पूरे साम्राज्य को चलाना राजा का कर्तव्य होता है। उसी प्रकार से नियम बनाने पड़ते हैं और पूरी व्यवस्था करनी पड़ती है। उसी अनुसार भरत जी ने सबको अपने अपने कार्यों के अनुसार विधि विधान के साथ अयोध्या का राज संभालने का प्रयास किया। फिर छोटे भाई शत्रुघ्न को बुलाकर उनको अनेक प्रकार से समझाया, उनको शिक्षा दी। सब माताओं को सेवा, सब माताओं की सेवा करने का उनको सौंपा, वो उत्तरदायित्व तो उन्होंने उनको सौंपा अपने छोटे भाई को। भूसुर बोल भरत कर जोरे। तब ब्राह्मणों को बुलाकर अनेक प्रकार से जो ज्ञानी ब्राह्मण ज्ञान के ज्ञानी माने जाते थे दोस्तों, त्रेता युग में त्रेता युग का वर्णन है। भूसर बोल भरत कर जोरी, ब्राह्मणों को बुलाकर भरत जी ने हाथ जोड़कर प्रणाम कर अवस्था के अनुसार करि प्रणाम भाई विनय निहोरे, विनय और निहोरा किया, उनसे अनुरोध किया, उनका सानिध्य प्राप्त किया। ऊंच नीच कारज भल पूछो, आप लोग ऊंचा नीचा छोटा बड़ा अच्छा मंदा जो कुछ भी कार्य हो, आयुष देव न करब संकोच, उसको करने की आज्ञा दीजिएगा, किसी प्रकार का संकोच न कीजिएगा। तभी कहते हैं राम राज बैठे त्रिलोका, हर्षित भई गई सब शोका। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी की कल्पना के अनुसार, उनकी सोच के अनुसार, उनके सपने के अनुसार, उनके लक्ष्य के अनुसार भरत जी ने सभी लोगों को यही यही इन्हीं भावों से सबको, सबका विनय किया और उनसे आशीर्वाद प्राप्त किया। किसी को भी किसी प्रकार का ऊंचा नीचा छोटा बड़े का भाव अपने अंतःकरण में नहीं रखना होगा। किसी प्रकार का छोटा हो, बड़ा हो, अच्छा हो, गंदा हो, कोई भी कार्य हो, मंदा हो, सब प्रकार के कार्य करने के लिए बिना किसी संकोच से राजा को बताने का सबका कर्तव्य है। किसी प्रकार के संकोच करने की आवश्यकता नहीं। परिजन पुरजन प्रजा बुलाए। भरत जी ने फिर परिवार देखो देखो दोस्तों, तुलसीदास जी ने इस प्रकार का चित्रण किया है, जो वास्तव में एक तभी कहते हैं किसी भी राजा के राज्य में अगर कोई प्रजा अगर दुखी होती है वह राजा नरक का अधिकारी होता है। ये रघुकुल की मर्यादा का सबसे बड़ा सबसे बड़ा सूत्र था दोस्तों। परिजन पुरजन पूजा बुलाई, समाधान करी सुबह बसाई। भरत जी ने परिवार के लोगों को बुलाया, नागरिकों को बुलाया, प्रजा को बुलाया और उनका समाधान जिस प्रकार से भी किसी के किसी भी कार्य का समाधान करने के लिए उन्होंने सुखपूर्वक सबको बसाया वहाँ। सानुज गे कहू गेह बहोरी, करी दंडवत कर कर जोरी। फिर छोटे भाई शत्रुघ्न जी सानुज सदन अनुज बने, यानी छोटा भाई, छोटे भाई जो शत्रुघ्न जी थे, गे गुरु गेह बहोरी, और शत्रुघ्न जी सहित गुरु जी के घर गए और करी दंडवत कर कर जोरी, और दंडवत करके हाथ जोड़कर बोले, क्या बोले दोस्तों? आयुष हो न रहूं सनेसा सनेमा, आयहु हो न रहूं सनेमा, यानी आज्ञा हो तो मैं नियम पूर्वक रहूं, यानी अपने विधि विधान के अनुसार अगर आपकी आज्ञा हो तो मैं उसका पूरा परिपालन करूं। बोले मुनितन पुलक समीपा, मुनि वशिष्ठ जी पुलकित शरीर से प्रेम के साथ उन्होंने बोला कि समुझत कहब करब तुम जोही, कि हे भरत, तुम जो कुछ समझोगे, कहोगे और करोगे वही जगत में धर्म का सार होगा। यानी इस संसार में, इस सृष्टि में धर्म का सार भरत जी ने, भरत जी के भाव में व्याप्त था। यही भाव जो है वशिष्ठ कुल गुरु वशिष्ठ जी उनको बताते हैं किस प्रकार से अयोध्या का राज करना है। तब उनका आशीर्वाद पा करके, कुल गुरु का आशीर्वाद पा करके उन्होंने उनसे सीख ली और उन्हें यही कहा कि आप जो कुछ प्रजा को समझाएंगे, जो कहोगे, कहेंगे, जो करेंगे, वही जगत में धर्म का सार होगा। उसी सार के अनुसार पूरी मर्यादा चलेगी, पूरी सृष्टि की रचना हुई, हर एक मानव के अंदर उस प्रकार के भाव जागृत होंगे, उनका अवतरण होगा।
ऐसे भावों से सब, सबका मन विकसित होगा। सुनि सिख पाए आशीष बड़ी, गनक बोल दिनु साथ। यानी भरत जी ने यह सुनकर कुलगुरु वशिष्ठ के जी के द्वारा इस प्रकार के भावों को सुनकर के सुनि सिख पाए आशीष बड़ी, गनक बोल दिन साथ। शिक्षा को बड़ा आशीर्वाद पाकर ज्योतिषियों को बुलाया और उनका आशीर्वाद प्राप्त करके उन्होंने ज्योतिषियों को बुलाया कि हर एक कार्य के लिए दोस्तों किस प्रकार से मतलब भाव और ज्योतिषियों को बुलाया। सिंहासन प्रभु पादुका बैठा निरुपाधि और अच्छा मुहूर्त निकालकर, शुभ मुहूर्त मिलाकर, यानी अभिजीत मुहूर्त जिसमें शुभ कार्य होते हैं, अच्छा मुहूर्त मिलाकर साथ कर प्रभु के चरण पादुकाओं को किसी भी बिना विघ्न सहित निर्विघ्न पूर्वक सिंहासन पर विराजित कर कराया। सभी प्रकार के जो ज्योतिष थे, मंगल गणना के अनुसार जो शुभ अवसर था, उस अवसर पर मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी की जो पादुका उनको प्रतीक चिन्ह में मिली थी, उसको सिंहासन पर अवतरित कराया। अर्थात रामचंद्र के सानिध्य में भरत जी सेवा भाव करके प्रजा से प्रजा करके सेवा भाव करेंगे और प्रतीक जो है मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी इस प्रकार के भाव जो है व्यक्त हुए। राम मात गुरु पद सिकुनाई, फिर रामचंद्र ने माता कौशल्या, फिर फिर रामचंद्र जी की माता कौशल्या और प्रभुपद पीठ रजाई सुपाई और गुरु जी के चरणों में सिर नवाकर भरत जी ने चरण पादुकाओं को आज्ञा पाकर धर्म की धूरी नंदी गांव करी परण कुटीरा कीन निवास धर्म धर। तब पाकर धर्म की धूरी को धारण करने में धीर भरत जी ने नंदी ग्राम में पर्णकुटी, जिस प्रकार मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान रामचंद्र जी चित्रकूट में अत्रि मुनि के से दूर पर्णकुटी बनाकर वो रहते थे, इसी प्रकार भरत जी ने अपने अंतःकरण में इस प्रकार के भाव रखे कि मैं जब तक चौदह साल मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान रामचंद्र जी वन में निवास करेंगे, उसी बार मैं अयोध्या में पर्णकुटी में रह के पूरी प्रजा का पालन करूँ। जटा जूट सिर मुनिपटधारी, और सिर पर जटा जूट और शरीर में मुनियों का बदकल वस्त्र, जिस प्रकार मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी उसी प्रकार से उन्होंने भी पहना।
असन बसन बासन व्रत नेमा। और पृथ्वी को खोदकर उन्होंने उसके अंदर कुश की आसनी बिछाई। जिस प्रकार भगवान रामचंद्र जी कुश पवित्र घास जो होती है दोस्तों, पवित्रता की प्रतीक है, उसमें अपना कुश का आसन बनाया जिस प्रकार रामचंद्र जी रहते थे। और करत कर कठिन ऋषि धर्म सपेमा। भोजन, वस्त्र, बर्तन, व्रत, नियम, जो भी संयम नियम हमारी आचार संहिता में जो है दोस्तों, हमारे संस्कारों में जो है, संस्कारों के अनुसार मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान रामचंद्र जी अपने पिताजी के संकल्प को और माता जी की राय को प्राप्त करके जो चौदह साल का वनवास एक बार मन, वचन और कर्म से उसको अपने लक्ष्य तक पहुँचने के लिए पूरा आशीर्वाद प्राप्त कर वन में समभाव से सेवा और उसी प्रकार निवास करके अनेक प्रकार के अत्याचारी असत्य पर सत्य की विजय करने का संकल्प लिया। वही भाव जो है भरत जी के अंतःकरण में व्याप्त हुई और इस प्रकार जो है सभी बातों से ऋषियों ने कठिन धर्म का प्रेम सहित आचरण करने लगे। ऋषियों के समान जैसे धर्म की धुरी को हमेशा के लिए रघुवंश की नीति को, मर्यादा को सजीव रखने के लिए भरत जी ने इस प्रकार का वेशभूषा रखी। भूषण बसन भो, भोग सुख भूरी, गहने कपड़े अनेक प्रकार के सुख भोगों को आ, मन तन वचन तजे तोड़ी और मन तन और वचन से तोड़कर अपना प्रतिज्ञा करके त्याग किया। यही त्याग जो है दोस्तों मैंने आज शुरुआत में भी इस इन बातों का वर्णन किया था। अवध राज सुर राज राय, जिस अयोध्या के राज्य को देवराज इंद्र सिंहाते थे और जहाँ के राजा दशरथ जी की संपत्ति सुनकर कुबेर भी लजा जाते हैं, ऐसे भरत जी का अवतरण वहाँ पर हुआ। तेईसुर तेरी पूर्व बसत भरत बिनु रागा। उसी अयोध्यापुरी में भरत जी अनासक्त होकर किसी प्रकार की आसक्ति से रहित होकर निवास कर रहे हैं। चंचरी के जिम चंपक बागा और जैसे चंपा के बाग में भौरा विचार विचरण करता है, क्योंकि भौरे को वहाँ पर मधु मिलता है, खुशबू मिलती है, तो भौरा दूर दूर से आकर के चंपक के बाग में जाता है। उसी प्रकार भरत जी गए, भरत जी का तेही पूर्व बसत भरत बिनु रागा, बिना किसी परिताप के, बिना दोष की और निर अनासक्त होकर के भरत जी वहाँ पर अपना पर्णकुटी बना करके सिर पर जटाजूट और शरीर में मुनियों का वेश बनाकर बतकल वस्त्र पहनकर अयोध्या के राज्य मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान जी की सानिध्य में करने लगे।
श्री राम जी रमा विलास राम अनुरागी, श्री राम जी की प्रेम, बड़भागी पुरुष लक्ष्मी विलास और भोगेश, भोग आश्चर्य को बमन की भांति त्याग देते हैं। अनेक प्रकार के महत्वाकांक्षा और भोगों को, जिस प्रकार के सुख भोग की जो लालसा होती है उनको त्याग देते हैं, फिर उसकी ओर ताकते भी नहीं है, कभी उनकी इच्छा तक नहीं करते, क्योंकि उन्होंने जिस प्रकार मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी वन में कंदमूल फल खा करके अपना जीवन यापन कर रहे हैं, इसी प्रकार के भाव भरत जी ने अपने अंतःकरण में रखे। दोस्तों, यही होता है त्याग, प्रेम और भक्ति। वैराग्य जो मैंने पहले ही बताया दोस्तों, धर्म, भक्ति और वैराग्य जो है, जो पर्णकुटी में रख के मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी का चरित्र चित्रण था, उन्हीं भावों को उन्होंने सजीव किया। राम प्रेम भाजन भरतो बड़े नहीं करतो। फिर भरत जी ने, भरत जी तो स्वयं श्री राम जी के प्रेम के पात्र हैं, प्रेम के पात्र हैं और यह वे भरत बड़े बड़े नए ही करतूत, और इस पर भोगों को त्याग करने का कोई आश्चर्य बात नहीं है उनके लिए, और अर्थात उनके लिए यह कोई बड़ी बात नहीं है। चातक हंस सराहित टेक विवेक विभूति। और क्यों नहीं है, पृथ्वी पर का जल न पीने की टेक से चातक की ओर निशीर विवेक की विभूति शक्ति से हंस की सराहना होती है। यानी चातक जो हैं वह वर्षा के जल का ही सेवन करते हैं। इसी प्रकार मर्यादा कहने के भाव यह हैं दोस्तों, राम प्रेम भाजन भरतु बड़े न यही करतूत, चातक हंस सराहित टेक विवेक। जिस प्रकार चातक पक्षी होता है वह वर्षा के जल का ही सेवन करता है, शुद्ध आचार संहिता में रहना चाहता है। इसी प्रकार मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी की अनुकंपा, उनके आशीर्वाद, उनकी प्रेम भक्ति में लीन होकर के भरत जी भी अपने आचरण की संहिता को और मर्यादा की रचना को, रघुवंश की नीति और धर्म की नीति के अनुसार राम प्रेम में अपने को वैराग्य के अनुभव का अनुभव करते हुए सिर पर जटाजूट और शरीर में मुनियों के बदकल वस्त्र पहनकर पृथ्वी को खोदकर उसके अंदर कुश की आसनी बिछाई, बिछा करके भोजन, वस्त्र, बर्तन, व्रत नियम सभी का, सभी बातों में ऋषियों के से कठिन धर्म का प्रेम, धर्म का पालन करते हुए प्रेम सहित आचरण करने के भाव उन्होंने अपने अंतःकरण में लगाए।
दोस्तों, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान रामचंद्र जी ने अपने पूरे उनका जो अवतरण था, उनकी जो आशीर्वाद था, उनका जो वो अंतर्यामी थी, वही भाव भरत जी में अपने आप समाहित हो गई। वही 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 उसी प्रकार का अनुसरण वह करने लगे। इसीलिए भरत जी अपने सब कुछ राजकाज छोड़ करके जब रामचंद्र जी का वनवास हुआ, पूरी प्रजा के साथ उन्होंने पहले राज्य करना अनुचित समझा। जब तक मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी के प्रति उनका स्नेह इस संसार में, इस सृष्टि में, इसीलिए वशिष्ठ जी ने भी कहा दोस्तों, इस संसार में भरत जी ने रामचंद्र की मर्यादा की, उनके उनके आज्ञा के अनुसार जो कुछ वह करेंगे वही सबको शिरोधारी होगा। यानी उन्होंने कहा कि आप जिस प्रकार का भी कार्य करेंगे, जो कार्य आप करेंगे वह वह सोच समझ करके करेंगे। वह धर्म के धुरी को धारण करने में भरत जी ने इसीलिए नंदी ग्राम में पर्णकुटी बनाकर और उसी में निवास करना शुरू किया। गुरु का आशीर्वाद उनको प्राप्त हुआ और किसी प्रकार का निर्विघ्न पूर्वक सिंहासन पर मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी के खड़ाऊं को ज्योतिषों की आज्ञा के अनुसार शुभ मुहूर्त निकालकर, शुभ मुहूर्त को साध कर उन्होंने चरण पादुकाओं को का शासन करके अपने जीवन को नियम पूर्वक आचार संहिता के साथ, मर्यादा के अनुसार, शिष्टता के साथ अपने जीवन को और अपने दैनिक जीवन को इस प्रकार से मुनि का जो जीवन होता है उसी प्रकार से अपने जीवन को व्यतीत करते हुए पूरी प्रजा की सेवा की। आज के प्रसंग में दोस्तों हमें यही शिक्षा मिलती है, भक्ति भाव और प्रेम और त्याग, समर्पण। जब ये भाव दोस्तों हमारे अंतःकरण में विराजमान हो जाते हैं तो हम ब्रह्म में लीन हो जाते हैं। जिस प्रकार भरत जी मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी में पूर्ण रूप से आसक्त हो गए, किसी प्रकार की अनासक्ति उनके अंतःकरण में नहीं थी। तुलसीदास जी का इस प्रकार का वर्णन भरत जी के चरित्र चित्रण से हमारे जीवन को हमेशा के लिए सजो कर रखने की प्रेरणा देती है। यदि हम इस प्रकार के भावों को अपने अंतःकरण में रेख को अपने अंतःकरण में लेकर के अपने जीवन को व्यतीत करेंगे, निश्चित ही हमारा जीवन धन्य होगा। सबके मंगल भविष्य की कामना के साथ इसी प्रकार दोस्तों रामचरितमानस का अनुसरण करते रहें, सब लोग खुश रहें, प्रसन्न रहें। इसी प्रकार हमें अपने जीवन को सकारात्मक दिशा में ले जाने के लिए भरत जैसे चरित्र का अनुसरण करना चाहिए, तभी हमारा जीवन सार्थक बन सकता है। हम सच्चे भक्ति में लीन भक्ति के भावों को प्राप्त कर सकते हैं। यही हमको आज आज के परिवेश में हमको इस प्रकार की प्रेरणा से हमारा जीवन उत्तम हो सकता है। बड़ों को मेरा नमस्कार, छोटों को मेरा आशीर्वाद।